हे गाइस वेलकम टू न्यू वीडियो इस 21 दिन के लोकडाउन के समय में हर कोई व्यक्ति अपने ही घर में केद है बहुत से परिवार वाले साथ में खेल कर अपना समय भीता रहे हैं और बहुत से लोग अपनी आर्थिक समस्या से बहुत ही ज़्यादा परेशान है और वे घर बेटे सिर्फ यही सोच रहे हैं कि उन्हें कुछ एसा तरीका मिल जाए जिससे वे घर बेटे कमा ले तो दोस्तो आज से हम हमारे इस चैनल पर लगू द्योग की सिरिज लेकर आने वाले हैं कुछ एसे वे उसा है जिसे आप अपने घर से ही कर पाएंगे और इस लोगडाउन की इस्तिती में जादा रही पर थोड़े पेसे तो आप कमा ही लेंगे दोस्तो इस सिरिज में हम बहुत ही ज़्यदा हाइफाई बिजनेस तो आपको नहीं दिखाने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ वे बिजनेस दिखाएंगे जिसे आप घर से ही कर पाएंगे और जिसमें आपको ज़्यादा संसाधनों के आउशेकता भी न हो सबसे पहले यदि आप हमेशा ऐसे यूनिक बिजनेस आइडियास प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और साथ ही में बैल आइकन को प्रेस करना बिलकुल भी मत भुलिए तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करना ने लगुद्यों की वह है पापर मेकिंग बिजनस जी हाँ दोस्तो इस बिजनस को आप इस लोकडाउन के स्थिती में भी अपने परिवार वालों के साथ घर पे कर सकते हैं और इस बिजनस से आप इतने पेसे तो कमा ही लेंगे जिससे आपके एक मेने का राशन आप आसानी से खरिश सकते हैं आईए जानते हैं इस बिजनस को करने के लिए क्या क्या मशीन उपलब्द है तो पहली मशीन का मॉडल यह है पर आज हम इसकी बात नहीं करेंगे दोस्तो आज हम बात करने वाले इस मशीन की जो दिखने में काफी छोटी है और आपके शहर में आप किसी कॉंट्रेक्टर से कॉंट्रेक करके आसानी से उलिबल करवा सकते हैं और यह मशीन बेजिया वो पलद्द नहीं करवा पाते हैं तो दोस्तो इस प्रकार के साधरन तरीकों के साथ में आप अपने घर पे पापड मेकिंग बिजनस शुरू कर सकते हैं बात करे पापड को बनाने के आटे की तो वो घर की सभी मेलाओं को वेसे तो याद ही होता है परन्तु यह विदी आप नेट पर भी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं तो आईयम जानते हैं हमारी इस मशीन किस प्रकार से पापड को घर पर ही तेयार करती है तो शुरू करते हैं करते हैं लगूत द्योग सीरीज की पहली वीडियो अगर आपको पसंद आईये तो इसे लाइक जरूर कीजेगा और हमसे जुणने के लिए और सेकंड वीडियो भी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए थैंक यू सो मच गाइस पर वाचिंग दिस इंफर्मेटिव वीडियो